नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल CEREER POINT पे। और दोस्तों आज देखिए STET से संबंधित फिर कुछ गाइडलाइन जारी किया गया है, तो चलिए इसके बारे में देखते हैं क्या क्या न्यूज़ आया है आज। ये प्रभात खबर पेपर का कटिंग है और इसमें आपको कुछ बताया गया है, तो चलिए दोस्तों देखते हैं। और इसमें और इससे पहले दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कर लें, क्योंकि यहाँ आपको पूरी STET की तैयारी करवाई जा रही है। History, geography, polity, economics, pedagogy, reasoning पूरी तैयारी कराई जा रही है दोस्तों। तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका पेपर सोशल साइंस है तो आपको यहाँ पे पूरी तैयारी कराई जा रही है और जो भी आपका न्यूज़ आता है STET से संबंधित आपको सबसे पहले दिया जाता है। तो इसलिए आप चैनल को subscribe कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए दोस्तों इसमें क्या बताया जा रहा है देखते हैं। तो तीन पालियों में टेस्ट, सही दोस्तों, तीन पाली में आपका टेस्ट होगा, है ना। कितने कितने बजे है तो मॉर्निंग में सात बजे, सॉरी मॉर्निंग में आठ बजे शुरू होगा, फिर बारह बजे है और तीसरा पाली है आपका चार बजे। तो ये तीन पाली में आपका एग्ज़ाम होगा। आगे है कि चप्पल पहन कर ही केंद्र में मिलेगा प्रवेश। जी हाँ, आपको चप्पल पहन कर ही जाना है, आपको जूता मोजा पहन करके नहीं जाना है, नहीं तो आपको प्रवेश नहीं मिलेगा। चलिए आगे देखा बताया जा रहा है इसमें कि बारह जिलों में नौ से होगा STET, यानी नौ सितंबर से लेकर के इक्कीस सितंबर तक आपका STET का एग्ज़ाम होगा। परीक्षा से एक घंटा पहले पहुंचना होगा सेंटर पे, एक घंटा अपना पहुंच ले और सुनिश्चित कर ले कि हाँ मेरा ये सेंटर सही है, ठीक है। चलिए आगे इसमें क्या बताया जा रहा है चलिए देखते हैं। इसमें बताया रहा है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 की पुनर्परीक्षा 9 से 21 सितंबर के बीच ऑनलाइन होगी, है ना। आपका परीक्षा कैसे होगा तो ऑनलाइन होगा। अलग-अलग विषयों की तीन पाली में, है ना, अलग-अलग विषय की डेली आपका तीन पाली ले, लिया जाएगा, ठीक है। कौन-कौन डेट में लिया, लिया जाएगा तो नौ, दस, ग्यारह, चौदह, पंद्रह, है ना, सोलह, सत्रह, अठारह और इक्कीस सितंबर को आपका एग्ज़ाम होगा। इसके लिए बिहार के बारह जिलों में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं दोस्तों। इसके लिए क्या किया गया है तो बारह जिला में परीक्षा केंद्र बनाया गया है। और परीक्षा केंद्र कहाँ कहाँ बनाया गया है तो आप देख ले आप किसके अंतर्गत आते हैं, है ना। तो पटना है, भोजपुर है, नालंदा है, गया है, छपरा है, वैशाली है, मुजफ्फरपुर है, औरंगाबाद है, दरभंगा है, समस्तीपुर है, भागलपुर है, पूर्णिया है, है ना। ये बारह जिलों में आपको परीक्षा केंद्र बनाया गया है। और जो एग्ज़ाम लिया जाएगा वो बेल्ट्रॉन द्वारा संचालित एजेंसी टीसीएस आईओएन द्वारा निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर ऑनलाइन एग्जाम आपकी होगी। इस परीक्षा में जो अभ्यर्थी चयनित होंगे उनकी नियुक्ति शिक्षक पद पर होनी प्रस्तावित है। बोर्ड ने बारह जिलों के जिलाधिकारियों को परीक्षा कदाचार मुक्त और शांतिपूर्ण आयोजित करने के लिए आदेश दिया है। इलेक्ट्रॉन गजट पर होगी रोक। हाँ, तो आपको इलेक्ट्रॉनिक सामान लेकर के नहीं जाना है, जैसे कि आपको हो गया मोबाइल हो गया, ब्लूटूथ हो गया, पेजर हो गया, वाइटनर हो गया, इरेजर हो गया, इस प्रकार का कोई भी चीज़ आपको लेकर नहीं जाना है, ठीक है। सभी परीक्षा केंद्र पर 8 सितंबर को ही जैमर भी आपको लगा दिया जाएगा, है ना, ताकि कोई अदर डिवाइस वहाँ पे यूज न कर सके, काम नहीं करेगा। अधीक्षक भी मोबाइल फ़ोन लेकर के नहीं जाएंगे, जो वहाँ पे अधीक्षक होंगे उनके पास भी मोबाइल फ़ोन नहीं रहेगा। आगे देखिए क्या बताया जा रहा है दोस्तों कि केंद्र के पिछले अथवा बाहरी हिस्से में वीडियोग्राफी। सही दोस्तों सुन रहे हैं कि केंद्र जो है आपका जो सेंटर होगा उसके बाहरी हिस्से और पिछले हिस्से में वीडियोग्राफी की व्यवस्था की जाएगी। आगे यहाँ बताया जा रहा है कि परीक्षा परीक्षार्थियों को जूता मोजा पहनकर परीक्षा केंद्र में प्रवेश का वर्जित रहेगा। आपको जूता मोजा पहले बता दिया गया है कि जूता मोजा नहीं पहन कर जाना, नहीं तो वहाँ पे खोल के आपको खाली पैर जाना पड़ेगा, ठीक है। परीक्षार्थी चप्पल पहनकर ही परीक्षा केंद्र में प्रवेश करेंगे। प्रथम पाली के परीक्षार्थियों की परीक्षा आरंभ होने का समय कितने बजे है? आठ बजे से है। प्रथम पाली आठ बजे से प्रारंभ होगा और आपको कितने बजे पहुंच जाना है वहाँ पे? आपको वहाँ पे सात बजे, आपको कम से कम सात बजे पहुँच जाना है, ठीक है, क्योंकि सात से साढ़े सात तक आपको एंट्री मिलेगा, इसके बाद गेट को बंद कर दिया जाएगा, ठीक है। दूसरी पाली का जो एग्जाम शुरू होगा वो बारह बजे से, तो आपको ग्यारह बजे वहाँ पहुँच जाना है। ग्यारह से साढ़े ग्यारह तक आपको एंट्री मिलेगा। थर्ड जो आपका होगा वो होगा आपका चार बजे से, ठीक है, तो चार बजे है तो आपको तीन बजे पहुंच जाना है, क्योंकि तीन से साढ़े तीन के बीच आपको एंट्री मिलेगा। तो ये बात आप ध्यान रखिए, नोट कर लीजिए, आपको समय से पहुंचना, नहीं तो आप परीक्षा से वंचित हो जाइएगा। आगे क्या क्या बता रहा है कि प्रथम पाली जो है वो आठ बजे से होगा और इसके लिए एक घंटा पहले यानी कि पहले सात बजे से साढ़े सात बजे तक परीक्षा भवन में प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। सात से लेकर के साढ़े सात तक ही आपको अनुमति दिया जाएगा, यानी कि मात्र तीस मिनट, मात्र तीस मिनट में आपको एंट्री करा दिया जाएगा। इसके बाद गेट को क्या कर दिया जाएगा, बंद कर दिया जाएगा। इसी प्रकार द्वितीय पाली के परीक्षार्थी को, है ना, परीक्षा प्रारंभ होने के द्वितीय पाली होगा बारह बजे से शुरू, है ना, बारह बजे से तो एक घंटा पहले आपको ग्यारह से साढ़े ग्यारह तक परीक्षा भवन में प्रवेश की अनुमति दी जाएगी और साढ़े ग्यारह बजे के बाद परीक्षा भवन के मुख्य द्वार को बंद कर दिया जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना, आपको समय से पहुंचना है दोस्तों। नेक्स्ट आपको बताया बताया जा रहा है इसी प्रकार तृतीय पाली की परीक्षा प्रारंभ होने के समय, यानी कि तृतीय पाली आपको आपका चार बजे से, जिनका भी तृतीय पाली होगा उनका चार बजे से एग्जाम शुरू होगा, अर्थात तीन से साढ़े तीन तक परीक्षा भवन में प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। केंद्र के सभी परीक्षा हॉल में सीसीटीवी कैमरे की रिकॉर्डिंग परीक्षा के तीस मिनट पहले और तीस मिनट पहले आरंभ होने से और तीस मिनट बाद जब परीक्षा खत्म हो जाएगा तब तक आपको रिकॉर्डिंग चलते रहेगा, है ना, सीसीटीवी के माध्यम से। प्रत्येक पाली परीक्षा ढाई घंटे की होगी। आपका कितने देर का परीक्षा है तो टोटल ढाई घंटा का परीक्षा है। अगर आपका आठ बजे से शुरू हो रहा है तो कितने बजे तक चलेगा, है ना, साढ़े दस बजे तक चलेगा, ठीक है। कितने बजे तक चलेगा दोस्तों, साढ़े दस बजे तक आपका एग्जाम चलेगा। तो अपना डेट समय याद रखिए, उस अनुसार से आपको अपना मैनेज करना है और पढ़ते रहना है, ठीक है, अपना सेट बनाना है, समझ गया ना, एग्जाम देना है। चलिए इसमें बताया जा रहा है कि परीक्षा केंद्र के पिछले और बाहरी हिस्से में वीडियोग्राफी की व्यवस्था की जाएगी। देखिए व्यवस्था तो इतनी की जाती है लेकिन फिर भी धांधली आपको हो जाता है, है ना। तो देखिए इस बार क्या होता है, काफ़ी व्यवस्था की जा रही है। बोर्ड ने कहा है कि परीक्षा के आयोजन में प्रशासनिक पदाधिकारियों एवं पुलिस पदाधिकारियों के स्तर पर ऐसी व्यवस्था की जाएगी कि परीक्षा में विधि व्यवस्था भंग करने का मौका किसी को न मिले। परीक्षा शांतिपूर्ण तथा कदाचार रहित रूप से संचालित की जाए, ठीक है। जिला पदाधिकारी अपने जिले में संपन्न होने वाली परीक्षा के मुख्य जिला नियंत्रक होंगे। कदाचार मुक्त परीक्षा संचालन के लिए परीक्षा परीक्षा केंद्रों की भौगोलिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए सुपर जोन एवं जोन में बांटा जाएगा। सुपर जोनल एवं जोनल अधिकारी की प्रतिनियुक्ति पुलिस बल के साथ ही की जाएगी। देखिए यहाँ कुछ व्यवस्था किया जाएगा ना, वही चीज़ आपको बताया जा रहा है, यहाँ कुछ ज़्यादा आपको नहीं है, ठीक है। तो ये था देखिए कुछ न्यूज़ दोस्तों जो आपके लिए देना बहुत ज़रूरी था। और देखिए एडमिट कार्ड अभी तक जारी नहीं किया गया है, लेकिन परीक्षा की पूरी व्यवस्था कर ली गई है। अब देखिए आगे क्या होता है, एडमिट कार्ड कब जारी होता है, आज होता है या कल होता है, है ना। ये आपका इकतीस तारीख का आपका आज पेपर है, इसमें आपको दिया गया था और कल भी इससे संबंधित कुछ आपको बताया गया था। तो आप लोग सुनिश्चित हो ले और अपने सेंटर पे पहुँच ले, ठीक है। एक दिन पहले आप लोग पहुँचने का प्रयास करें वहाँ पे और अपना सेंटर सुनिश्चित कर ले, क्योंकि एग्ज़ाम आपको बार बार होता नहीं है, है ना, वो भी खास करके बिहार सरकार का। तो चलिए दोस्तों फिर और आपको देखिए STET की यहाँ पे पूरी तैयारी कराई जा रही है। मेरे चैनल पे आपको STET की पूरी तैयारी आपको कराई जा रही है, है ना। आपका नौ बजे से जो आपका क्लास चलता है हिस्ट्री का, नौ बजे मॉर्निंग में, नौ बजे मॉर्निंग में आपका हिस्ट्री का क्लास होता है, ठीक है। और आपका इकोनॉमिक्स का क्लास होता है, ठीक है, नौ बजे मॉर्निंग में। बारह एक बजे से, एक बजे से डेली, एक बजे से डेली आपका क्लास चलता है दोस्तों ज्योग्राफी का। तो जिनको ज्योग्राफी करना है एक बजे डेली आप आ जाया कीजिएगा लाइव क्लास, ठीक है। और डेली रात में नौ बजे से आपका चलता है पॉलिटी क्लास। तो ये आपका रूटीन है, आप इस अनुसार से पढ़ाई कर सकते हैं। पूरी तैयारी आपको कराई जा रही है। प्ले लिस्ट में जाइए, आपको सारा वीडियो मिल जाएगा, फ्री में मिल जाएगा, कोई कॉस्ट उसमें नहीं है, कोई चार्ज नहीं है, ठीक है। आप आराम से देख सकते हैं एक बार, दो बार, तीन बार, ठीक है। और इसके अलावा आपको देखिए पेडागोजी जो पढ़ाया जा रहा है संडे को पढ़ाया जा रहा है। पेडागोजी संडे को आपको कराया जा रहा है रात में नौ बजे से। पेडागोजी है रात में नौ बजे से, है ना, मास्टर वीडियो आपको कराया जा रहा है।
और देखिए संडे को ही दिन में बारह बजे से आपको कराया जा रहा है रीजनिंग, ठीक है, रीजनिंग आपको दिन में बारह बजे से संडे को कराया जा रहा है। तो ये था आपका रूटीन दोस्तों जो आपको पढ़ाया जा रहा है जिस अनुसार से। और अगर आप इतना करते हैं तो आप 120 प्लस गारंटी के साथ मैं 100% कर सकता हूं कि इससे कम आपका एक भी मार्क्स नहीं आएगा, ज़्यादा आएगा कम नहीं आएगा। जितना आपको पढ़ाया गया है बहुत पढ़ाया गया है, आप जाकर पढ़ लीजिए, बस काफ़ी है। दस दिन में आप इतना ही पढ़ लीजिएगा, आप आराम से पास कर जाइएगा। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अच्छे से तैयारी करते रहे। जय हिंद, जय भारत।